ब्रेन ट्यूमर से जूज रहे व्यक्ति ने आर्थिक मदद की लगाई गोहार कौडी राम गोरखपुर ब्रेन ट्यूमर से पीड़ित 25 साल की उम्रवनिवासी गोरखपुर के कौडी राम सुरेश पुत्रस्वरगी महातम ने सरकार से उनके इलाज के खर्च के लिए मदद की गोहार लगाई पिछले साल दिसंबर में सुरेश के परिवार वालों को उनके बिमारी का पता चला सुरेश के बड़े भाई का कहना है कि हमारे पास इलाज के लिए पैसा उपलब्द नहीं है जिस कारण हम लोग इलाज कराने में असमर्थ हैं उनसे पूछने पर आखिर सरकारी योजना से वेह अपना इलाज क्यों नहीं करा पा रहे हैं उन्होंने बताया कि अंत्यो देकार्ड में नाम ना रहने के कारण इलाज नहीं हो पा रहा और प्रधान मंत्री जन्वरी आरुग्य योजना की 2011 सूची में उनका नाम नहीं है ग्रामीनों का के कहना है कि वाकई सुरेश का परिवार गरीबी रेखा के लिए पात्र है अगर इनका नाम अंतो देकार्ड में जुड़ जाए तो उनका इलाज मुख्यमंत्री जन्वरी आरुग्य योजना से हो जाएगा इस मामले में सप्लाइ स्पेक्टर अरुन सिंग से बात हुई उन्होंने बोला कि मैं इसे दिखवाता हूँ की राशन कार्ड में नाम जुड़ जाए इमस दिली में लगा है नमबर 2021 में होगा इलाज आर्थिक मदद से करा सकेंगे प्राइवेट अस्पताल में अपना इलाज